मेरठ के आनंद विहार टर्मिनल से देहरादून के बीच चलने वाली वंदे भारत ट्रेन की समय सारणी भी जारी कर दी गई है, जहां मंगलवार को वंदे भारत ट्रेन का ट्रायल सफल रहा। यह ट्रेन गाजियाबाद और मुजफ्फरनगर स्टेशन पर नहीं रुकेगी। इस वजह से दोनों शहर के लोगों को झटका लगा है। यह ट्रेन सप्ताह में छः दिन चलेगी और बुधवार को संचालन बंद होगा। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 25 मई को वंदे भारत ट्रेन का देहरादून से उद्घाटन करने की संभावना है। उत्तराखंड के राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी तथा रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। नोएडा में बुद्ध थीम पार्क बनाया जाएगा। इसका कंसेप्ट तैयार किया जा रहा है। पार्क में बुद्ध प्रतिमा के अलावा ग्रीन एरिया और बच्चों के लिए मनोरंजन के साधन होंगे। पार्क का निर्माण करीब 15 एकड़ में किया जाएगा। इसके लिए प्राधिकरण जमीन तलाश कर रहा है। इसके बाद सलाहकार कंपनी का चयन किया जाएगा। वहीं नोएडा में थीम बेस्ड पार्क में मेडिकल पार्क, बायोडायवर्सिटी पार्क, शहीद भगत सिंह पार्क और वेदवन पार्क का निर्माण किया जा चुका है। अब यहाँ दो थीम बेस्ड पार्क और बनाए जाएंगे, जिसमें जू थीम पार्क का निर्माण शुरू हो चुका है। दिल्ली से नोएडा बाया चिल्ला बॉर्डर एक्सप्रेस के जरिए नोएडा ग्रेटर नोएडा आने जाने वाले वाहन पाँच लाख से ज़्यादा वाहन चालकों को जाम से राहत मिलने जा रही है। जहां प्राधिकरण के सर्किल वन के वरिष्ठ प्रबंधक ने बताया कि इसके लिए इस रूट पर सभी बाटलनेक रास्तों को चौड़ा करने की योजना है। इसके लिए सलाहकार कंपनी ने तीन विकल्प दिए हैं, इनमें किसी एक विकल्प पर काम किया जाएगा। वहीं प्राधिकरण वरिष्ठ प्रबंधक ने यह भी बताया कि सड़क चौड़ीकरण की आवश्यकता नहीं होती यदि यहां प्रस्तावित चिल्ला एलिवेटेड का काम पूरा हो जाता। नाथों के नाथ बाबा विश्वनाथ धाम के अद्भुत धाम के निर्माण के बाद काशी में पर्यटकों का तांता लगा हुआ है। भोले के इस शहर में श्रद्धालु और पर्यटकों को अच्छी सुविधा मिले, इसके लिए लगातार मोदी योगी सरकार प्रयास कर रही है। इसी के तहत बनारस में तैयार दशाश्वमेध प्लाजा में शहर का सबसे बड़ा गंगा व्यू कैफे बनाया जा रहा है। इस गंगा व्यू कैफे में एक साथ करीब 500 पर्यटक बैठकर बनारसी लजीज व्यंजनों का स्वाद चख पाएंगे। जहां इसी महीने के बाद ये गंगा व्यू कैफे तैयार हो जाएगा। वाराणसी विकास प्राधिकरण ने इसके संचालन की जिम्मेदारी एक निजी कंपनी को दी है। इस कैफे में लोग बनारस के खूबसूरत घाटों के अद्भुत नज़ारे को निहार सकेंगे। भारत में मनाए जाने वाले प्रमुख त्योहारों में से एक नाम गंगा दशहरा का है। यह त्यौहार धरती पर गंगा के अवतरण होने पर मनाया जाता है। खास बात यह है कि इस धर्म उत्सव की प्रक्रिया दस दिन से अधिक चलती है। इसी क्रम में प्रयागराज संगम तट पर महिलाओं के समूहों ने मूर्ति स्थापना कर पूजन अर्चन शुरू किया। पवित्र स्थल दशाश्वमेध घाट पर 10 दिन तक चलने वाले गंगा दशहरा पर्व पर भक्तों की भीड़ उमड़ी रही। वहीं गंगा दशहरा शुक्ल पक्ष दशमी 29 मई से शुरू होकर उदया तिथि 30 मई दोपहर एक बजकर सात मिनट तक रहेगा, यानी गंगा दशहरा पर्व 30 मई को ही मनाया जाएगा। गंगा आरती में अनामिका चौधरी ने मां गंगा को चुनरी अर्पित कर सभी के कल्याण की प्रार्थना किया। धर्मनगरी प्रयागराज में महाकुंभ 2025 से पहले देश का सबसे बड़ा रोपवे बनेगा। इसके लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। संगम आने वाले पर्यटकों को इसके जरिए इस बार रमणीय और अलौकिक दृश्य देखने को मिलेंगे। खास बात यह है कि इसके लिए 100 करोड़ रुपए से अधिक का बजट खर्च होगा। वहीं जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली से आई टीम ने रोपवे के लिए फिजिबिलिटी टेस्ट किया, जिसे 4 किलोमीटर से अधिक दूरी बनाने का निर्णय लिया। सबसे पहले त्रिवेणी बांध पर स्थित शंकर विमान मंडप से अरैल तक इसे बनाया जाएगा। महाकुंभ से पहले इसको चालू करने की योजना है। साथ ही इस काम को करने के लिए national highways logistic management limited की टीम को चुना गया है। विजिबिलिटी टेस्ट के बाद यह टीम शासन को रिपोर्ट भेजेंगे, जहां रोपवे डिजाइन तैयार किया जाएगा। अयोध्या में एक तरफ भगवान राम का भव्य मंदिर बन रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ भगवान राम की प्रतिमा के लिए देश समेत विदेशों से भी आए पत्थर की तराशी की जा रही है। भगवान राम की प्रतिमा को बनाने के लिए पत्थरों पर आकार दिया जा रहा है। मंदिर निर्माण के साथ भगवान रामलला की अचल मूर्ति को तैयार करने का कार्य युद्ध स्तर पर शुरू हो चुका है। इसके लिए बाकायदा कर्नाटक समेत बेंगलुरु के 5 सदस्य मूर्तिकारों की टीम ने धर्मनगरी अयोध्या में डेरा भी डाल दिया है। वहीं इतना ही नहीं, कर्नाटक के मैसूर से आए श्याम मलवड़ की शिला से रामलला की प्रतिमा बनाई जाएगी। 5 वर्ष के बालक स्वरूप राम मंदिर में रामलला दल पर विराजमान होंगे। हाथ में तीर और धनुष होगा, माथे पर मुकुट होगा, जो भक्तों के लिए आकर्षण का केंद्र होगा। इतना ही नहीं, तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के वरिष्ठ सदस्य डॉक्टर अनिल मिश्रा की माने तो राम भक्तों ने भगवान राम जहां विराजमान होंगे इस आसन को स्वर्ण जड़ित करने की बात कही है, यानी भगवान राम जहां विराजमान होंगे वहां स्वर्ण जड़ित भी होगा। कानपुर के चकेरी में Mawaiya airport authority of India ने नई टर्मिनल बिल्डिंग का निर्माण शुरू किया है, जिसके शुभारंभ को लेकर कई दिनों से अटकलें लगाई जा रही थी, जिस पर अब विराम लग गया है। खुद केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपने ट्वीट पर ये जानकारी दी है कि 26 मई को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इस मैट्रिनल का उद्घाटन करेंगे। इस ट्वीट की जानकारी के बाद स्थानीय प्रशासन सक्रिय हो गया है। टर्मिनल के अधूरे कार्यों को तेजी से निर्देश भी दिए गए हैं पूरा करने के लिए। वहीं यह नया टर्मिनल पहले वाले से ज़्यादा खास होने जा रहा है, क्योंकि वहां पर रात में और कोहरे में विमान आ जा नहीं सकते थे। यहाँ पर आधुनिक सुविधाओं के साथ इस पेंडल का निर्माण किया गया है, जहाँ पर आप रात में भी विमान आ जा सकेंगे। खुद मुख्यमंत्री ने भी निकाय चुनाव के दौरान कानपुर में हुई जनसभा में कहा था कि इसी माह कानपुर में नए टर्मिनल का उद्घाटन किया जाएगा।
यूपी में मंगलवार को 20 जिलों में आंधी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया गया है। लखनऊ में सुबह करीब चार बजे गरज के साथ हल्की बारिश हुई, बादल छाए हुए हैं। वहीं कुशीनगर, सिद्धार्थनगर और जालौन में भी बारिश हुई, जहां कुशीनगर में देर रात से बारिश जारी है। यहां तेज हवाएं चल रही है। सूचना है कि कुछ इलाकों में ओले भी पड़े हैं। ये बारिश किसानों के लिए नुकसानदायक हो सकती है, क्योंकि खेतों में सब्जियों की फसल जो कि पानी भरने से खराब हो जाएगी। 24 मई तक बारिश का पूर्वानुमान दिया गया है। साथ ही हीट वेव के कारण दिन के साथ रात भी तपने लगी है। मथुरा और चित्रकूट में रात प्रदेश में सबसे गर्म रही। मथुरा में न्यूनतम तापमान 30.6 डिग्री सेल्सियस और चित्रकूट का 29.9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया। इसी के साथ यूपी में इन दिनों तेज धूप, झुलसाने वाली गर्मी हवाओं से लोग परेशान हैं। प्रयागराज का अधिकतम तापमान 45.7 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। औरैया में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को सफल बनाने के लिए पूरे देश में स्वामी रामदेव के दिशा निर्देश पर बैठकों का आयोजन किया जा रहा है। सोमवार को बैठकों को सफल बनाने के लिए उत्तर प्रदेश के प्रभारी स्वामी अभिषेक देव ने औरैया के आर्य समाज मंदिर में बैठक की। साथ ही सभी पदाधिकारियों को संबोधित करते हुए बताया कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस सफल बनाने के लिए सभी पुराने साथियों को, योग शिविर संचालकों एवं योग की गतिविधियों से जुड़े कार्यकर्ताओं को अवश्य सूचित कर दें और स्थान निश्चित कर कार्यक्रम को सफल बनाएं। इस अवसर पर प्रदेश प्रभारी ने कहा कि न्याय के पथ पर चलने वाले लोग कभी विचलित नहीं होते। वह अपना सिद्धांत बनाकर अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए कार्य करते हैं, उन्हें सफलता अवश्य मिलती है। निस्वार्थ भाव से किया गया कार्य हमेशा सफल होता है और समाज में उसका नाम और सम्मान होता है।